जनरली आपने बहुत सारी बसेस देखी होंगी, बहुत सारी कंपनीज़ की भी देखी होंगी, बट आप जो ये बस देख रहे हैं ना, जब ये रोड के ऊपर चलती है ना तो लोग इसे बार बार देखते हैं, क्योंकि यह है volvo का एक फ्लैगशिप प्रोडक्ट जिसका नाम है volvo 9600, जो कि डिज़ाइन की गई है Luxury और कंफर्ट के लिए। अब इसके अंदर इतनी ज़्यादा आपको Luxury चीज़ें मिल जाती है, इतना ज़्यादा कंफर्ट मिल जाता है जैसे सेम आपको एरोप्लेन के अंदर में मिलते हैं। वहीं अगर आप इसकी फ्रंट प्रोफाइल देखेंगे ना तो फ्रंट में आपको पियानो ब्लैक फिनिश का काफ़ी ज़्यादा वर्क मिलेगा। साथ ही बीच में आपको जो सैटिन क्रोम है वो यहाँ पर लुक मिल जाती है, volvo का यहाँ पर लोगो दिया गया है। साथ ही इसकी जो हेडलैम्प्स है ना वो इतने ज़्यादा बड़े हैं कि दो दो कार के हेडलैम्प्स आ जाएंगे। दो आपको रिफ्लेक्टर बेस मिलते हैं और साथ ही डी आर एल्स मिल जाते हैं, फॉग लैम्प भी यहाँ पर दे दिया गया है। वहीं आप एक बार इसको दूर से देखो, इतनी ज़्यादा ऊंची है। बात की जाए इसकी हाइट की तो अड़तीस सौ एम एम इसकी हाइट है और इसकी जो लेंथ है ना वो पंद्रह हज़ार एम एम है, यानी कि तीन कार से भी ज़्यादा लंबी इसकी जो लंबाई है ना वो यहाँ पर है। विड्थ की बात की जाए तो छब्बीस सौ एम एम है। व्हील बेस है इसका आठ हज़ार तीन सौ पचास, यानी कि एक टायर से दूसरे टायर तक की जो लंबाई है ना वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। साथ ही इसका जो वेट है ना वो है बाईस हज़ार दो सौ के जी। यहाँ पर अभी आप इसका ड्राइवर साइड डोर देख रहे हैं और अगर आप इसके डोर को देखेंगे ना तो ऐसा लगता है कि ऊपर चढ़ना ही बहुत बड़ा एक टास्क हो जाता है। सो, यहाँ पर इसको इतना ज़्यादा ब्यूटीफुली डिज़ाइन किया गया है। लो फ्लोर आपको ये बस मिल जाती है। साथ ही इस बस के अंदर आपको टोटल दो वेरिएंट्स मिलते हैं, एक सीटर वाला मिलता है और एक आपको जो स्लीपर क्लास है ना वो यहाँ पर मिल जाता है। साथ ही जो अगर आप सीटर वाला देखते हैं तो पचपन जो सीट्स है ना उसकी आपको यहाँ पर कैपेसिटी मिल जाती है। साथ ही स्लीपर के अंदर आपको चालीस जो पर्सनस है ना उनके बैठने की जो कैपेसिटी है वो यहाँ पर मिल जाती है। अब बात की जाए अगर इसके और चीज़ों की ना तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इसकी कॉस्ट बता दूं। इसकी जो कॉस्ट है ना वो डेढ़ करोड़ से लेके दो करोड़ के बीच में है और डिपेंड करता है कि कौन सा वेरिएंट परचेज़ कर रहे हैं। साथ ही अभी मैं आपको बस के अंदर भी लेकर चलूँगा, एक बार आप इसके रियर टेल lights देख लो और कुछ ऐसा आपको लुक मिलता है पीछे की साइड में। और अंदर इतनी ज़्यादा ये Luxury है, मैंने पर्सनली इसको अंदर जाकर देखा तो मैं तो बिल्कुल फ़ैन हो गया बस का। ऐसा लगता है कि अगर टूर करना चाहिए ना तो volvo की बसेस में ही करना चाहिए। और अभी मैं आपको अंदर भी लेकर चलता हूँ। और अंदर की अगर मैं अमेनिटीज़ की बात करूं तो अंदर सेपरेट जो kitchen है, वॉशरूम है, वो सब यहाँ पर अवेलेबल दे दिया गया है। बाकी आप एक बार इसकी इस साइड की प्रोफाइल भी देख लो और फिर मैं आपको अंदर की तरफ लेकर चलता हूँ। और इसके अंदर जो फीचर्स है ना वो भर भर के दे दिए हैं। काफ़ी ज़्यादा आपको जो एम्बिएंट लाइटिंग्स हैं वो यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी। हर तरफ आपको जो इसका पूरा कॉकपिट है अमेजिंग लगेगा। सबसे पहले अगर आप नोटिस करोगे जब आप इसके अंदर की तरफ एंटर करते हैं ना तो इतनी ज़्यादा जो अच्छी lights है ना वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। और ऐसा नहीं है कि कॉम्प्रोमाइज़ किया गया सेफ्टी के अंदर, सेफ्टी का बहुत ज़्यादा यहाँ पर ध्यान रखा गया है। आप यहाँ पर कैबिन देख सकते हो, जो ड्राइवर साइड का पूरा कैबिन है ना वो यहाँ पर आप देख सकते हो।
इतना बड़ा आपको स्टीयरिंग व्हील यहाँ पर ऑफर किया गया है। कुछ ऐसा आपको semi digital cluster meter available मिल जाता है, एयर बैग्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं और कुछ वायरलेस जो सिस्टम है ना वो भी यहाँ पर दे दिया गया है। अगर आप विंडशील्ड देखोगे ना, ऐसा लगता है कि प्रॉपर एक कमरा है और कमरे से आप बाहर की तरफ देख रहे हैं तो बहुत अच्छा जो व्यू है ना वो पूरा आपको अवेलेबल मिल जाता है। अगर हिमालय की तरफ, माउंटेन्स की तरफ अगर हम जाएं कभी इस बसेस के साथ तो बहुत अच्छा जो व्यू है ना वो यहाँ पर मिल जाता है। एक बार आप इसके ग्लासेस देखो, अंदर की तरफ से ऐसा लगता है कि कोई भी पार्टीशन नहीं है, हर तरफ आपको पूरा ग्लासेस का व्यू जो है ना वो मिल जाएगा। और आप यहाँ पर देखो जो सीट्स है ना वो आपको कैसी Luxury seats यहाँ पर मिल जाती हैं। ऐसी सीट्स जो है आपको एरोप्लेन के अंदर भी अवेलेबल नहीं मिलती। बेसिकली ये जो बस आप देख रहे हैं ना ये प्रोटोटाइप है और ये जो बस है ना वो आगे इन फ्यूचर हमें Volvo के लाइनअप के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। प्रॉपर एज जो हमने यहाँ पर बात की Volvo से, तो उन्होंने बताया कि अभी ये प्रोटोटाइप है और इन फ्यूचर ये Volvo के लाइनअप के अंदर आने वाला है। प्रॉपरली ये जो बिज़नेस क्लास है ना, जैसे सेम हम फ़्लाइट टिकट्स के अंदर भी देखते हैं तो वहाँ पर बिजनेस क्लास होते हैं, तो वो सेम चीज़ यहाँ पर प्रीमियम कस्टमर्स के लिए ऑफर की जाएगी बाय दी Volvo. और यहाँ पर आपको फायर एक्सटिंग्विशर भी मिल जाते हैं, क्योंकि सेफ्टी के अंदर बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ पर नहीं किया गया है। Volvo का ये कहना है कि जो न्यू Volvo है ना वो जो है उसमें हमने सेफ्टी को सबसे पहले प्रायोरिटी दी है। और यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा जो kitchen वगैरह है वो यहाँ पर दिया गया, कॉफ़ी मेकर सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल मिल जाता है, वॉशरूम यहाँ पर दे दिया गया है और कुछ ऐसा आपको लुक मिल जाता है। सो आपको न्यू Volvo कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।